नमस्कार मित्रों, क्लियर your Concepts के इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 की। हाल में ही कुछ दिनों पहले बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण जारी हुआ है, जिसमें 2017-18 के जो अंतिम आंकड़े हैं वह प्रदर्शित किए गए हैं। उन तथ्यों और उन फैक्ट्स को रखा गया है जो बिहार के विकास को दिखाता है। जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है उसमें कई प्रकार के आंकड़े होते हैं, कई प्रकार के फैक्ट्स होते हैं, जिसमें सारे फैक्ट्स को याद रखना एक स्टूडेंट्स के लिए संभव नहीं है और इसकी शायद आवश्यकता भी नहीं है उतनी। लेकिन कुछ ऐसे तथ्य और आंकड़े हैं जो आपको जानकारी होनी चाहिए। वह तथ्य और वह आंकड़ा जो है आपको पीटी में भी काम देगा, मेंस में भी काम देगा, इंटरव्यू में भी काम देगा, या तीनों जगह आपके लिए यूज़फुल होगा। यह इसलिए यूज़फुल होगा क्योंकि कई बार आप जब मेंस में आप उत्तर लिखते हैं कि बिहार में ऊर्जा का जो है सो क्या स्कोप है या ऊर्जा के क्षेत्र में बिहार और क्या बढ़िया कर सकता है, तो या और किस तरह के स्रोतों के बारे में हम विचार कर सकते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट के व्यू से, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आंसर हो सकता है, चाहे आपको ज्योग्राफी में भी ये क्वेश्चंस आ सकते हैं, इकोनॉमिक्स में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मिल सकते हैं। साथ ही और अदर बहुत सारे सेक्टर्स हैं जहां आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आ सकता है, बिहार का रेवेन्यू डेफिसिट क्या है, कुछ भी। तो इस तरह के जो कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए प्रीलिम्स के व्यू से, मेंस के व्यू से, और उनका कहाँ उपयोग किस प्रकार करना है, इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं किया है, अगर उन्हें यह यूज़फुल कंटेंट अच्छा लगता है तो वह इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो लोग इस वीडियो के लिए नीडी हैं, जिन्हें यह, जिनके लिए यह वीडियो उपयोगी है, उन्हें यह वीडियो शेयर भी करें। पहला जो टॉपिक है वह है आपका एग्जीक्यूटिव समरी है, जिसमें कि बिहार का जो अर्थव्यवस्था है आज के समय में, बिहार का जो इकोनॉमिक्स है, किस सेक्टर में क्या ग्रोथ हो रहा है या किस प्रकार पैसा आ रहा है, कहाँ पैसा खर्च हो रहा है, इन सारी बातों की जानकारी दी गई है। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उसे मैंने हाईलाइट्स किया है, केवल उन्हीं पॉइंट्स के बारे में मैं आपसे डिस्कस करूंगा और उन्हीं पॉइंट्स को आप भी अपने नोट्स बुक में याद कर लिख लें, उसे अपडेट कर लें, ताकि वो आपके लिए समय-समय पर काम आता रहे। तो आप जैसा देख रहे हैं यहाँ पे जो पहला पॉइंट है कि 2017-18 में बिहार की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर एक वर्ष पूर्व के 9.9% से बढ़कर 11.3% हो गई। यानी यह आपको दिखा रहा है यहाँ पर कि बिहार का जो है इकोनॉमिकल डेवलपमेंट जो है करीब एक दशमलव चार प्रतिशत के आसपास पिछले वर्ष की तुलना में बढ़ा है। 9.9% से बढ़कर 11.3% हो गया 17-18 का। मैंने पहले भी आपको बताया कि जो economic survey के आंकड़े होते हैं वो अंतिम रूप से जो पिछले वर्ष के आंकड़े आते हैं, चूंकि इस वर्ष का आंकड़ा भी चूंकि वित्तीय वर्ष समाप्त नहीं हुआ, इसलिए इसका अंतिम आंकड़ा का जो प्रकाशन होगा वो अगले वर्ष के economic survey में होगा, और पिछले वित्तीय वर्ष के आंकड़े जो हैं आपको इसमें मिलते हैं। या बजट वाले वीडियोज़ में मैंने बहुत सारे Concepts को क्लियर किया है, आप उस बजट सेशन के वीडियो को भी देख सकते हैं।
और दोनों ही वर्षों में राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को का विकास दर जो लगभग सेवन परसेंट रहा। तो यहाँ एक कंपैरेटिव है कि बिहार विकास कर रहा है, नहीं कर रहा है, या न्याय के साथ विकास, अगर इस तरह का प्रश्न आपके सामने आता है तो आप इसको कंपैरेटिवली फैक्ट्स के साथ दे सकते हैं। देखिए, आंसर को कितना मज़ेदार बनाना है यह हमारे स्टूडेंट्स के ऊपर निर्भर होता है कि वह कितने फैक्ट्स उसमें लिखता है। ऐसे ही केवल आप सब्जेक्टिव वे में लिखते जा रहे हैं, विकास कर रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, सड़क बन रहा है, कितना बन रहा है, वो आप अगर फैक्ट्स भी देंगे आंसर में तो आपका आंसर मज़ेदार होगा, देखने वाले को लगेगा कि नहीं स्टूडेंट ने कुछ मेहनत किया है, इसमें कंटेंट डाले, और वो आंसर निश्चित रूप से किस, अगर आपको चालीस नंबर में बीस या बाईस देने वाला था तो वो आपको अट्ठाईस या तीस भी दे सकता है। तो उसके बाद तो ये जो नेशनल एवरेज है ये हमारा विकास दर का सेवन परसेंट या उससे ऊपर उठ करके हमने करीब से इलेवन पॉइंट थ्री परसेंट का जो विकास किया है वह काफ़ी अच्छा है। जो दूसरा आंकड़ा है इसका कि 2016-17 में सर्वाधिक 12.8% का विकास दर जो है टर्शियरी सेक्टर में दर्ज किया गया। टर्शियरी सेक्टर आप इकोनॉमिक्स में जानते हैं कि तीन तरह का सेक्टर होता है, प्राइमरी सेक्टर होता है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र, टर्शियरी सेक्टर। प्राथमिक क्षेत्र में एग्रीकल्चर एंड एलाइड सर्विसेज जो हैं वो सब आते हैं, सेकेंडरी सेक्टर्स में आपका इंडस्ट्रीज वगैरह से रिलेटेड है, और टर्शियरी सेक्टर जो होता है सेवा क्षेत्र से है, जिसमें जैसे कि डॉक्टर का सेवा, इंजीनियर का सेवा, एलएलबी वकील की का सेवा या किसी भी तरह का सेवा, सर्विसेज, कोई आईटी कंपनी की सर्विसेज हो, ये सारे टर्शियरी सेक्टर में आते हैं। तो टर्शियरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा विकास दर किया है और स्वाभाविक भी है। जो दो बातें हैं, एक तो हमारा जो राज्य है वो एग्रीकल्चर बेस्ड है, ज़्यादातर तो यहाँ हम लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट हैं, और चूंकि लैंडलॉक स्टेट है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा नहीं हो पाया है, इसके कई सारे रीज़न हैं जो किसी अलग वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा नहीं हो पाया है, तो स्कोप जो ग्रोथ करने का बनता है या तो एग्रीकल्चर में या टर्सरी सेक्टर में, सेवा क्षेत्र में। तो बिहार में इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा किया गया, सड़क को अच्छा किया गया, बिजली की सुविधा अच्छी की गई, तो ठीक है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट तो उस अनुरूप नहीं हो पाया, लेकिन कहीं ना कहीं टर्शियरी सेक्टर के लिए एक अच्छा माहौल तो बना। तो एग्रीकल्चर में तो ग्रोथ करने का अपना एक लिमिट है और बहुत ज़्यादा वह उसमें लिमिट वो ग्रोथ हो नहीं पा रहा है, ना नेशनल एवरेज पे ना स्टेट लेवल पे, लेकिन टर्शियरी सेक्टर के पास स्कोप है, तो टर्शियरी सेक्टर में सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुआ है। इसके अलावा फिर 9.8% का जो ग्रोथ है वो आपका प्राथमिक क्षेत्र में एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड जो है आपका, और 4.2 जो है वो इंडस्ट्रियल सेक्टर से रिलेटेड द्वितीय क्षेत्र में है आपका। इन जो बिहार का पूरे अर्थव्यवस्था को देखें तो सर्वाधिक योगदान करने वाला जो क्षेत्र है वह खनन एवं उत्खनन है, मतलब माइनिंग सेक्टर है, जिसमें माइनिंग सेक्टर में जैसे बालू आ गया या किसी प्रकार का अगर अभ्रक का खदान है या इस सब तरह की माइनिंग से रिलेटेड वर्क है। खास करके बिहार में मेजर जो माइनिंग है वो बालू वगैरह से रिलेटेड है, चाहे माइंस में इनको ईंट भट्टों को भी शामिल किया जाता है माइंस के। इसी प्रकार हम देख रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग में साढ़े सत्रह परसेंट योगदान है। इसके बाद जो एक तथ्य इंपॉर्टेंट है वह कह रहा है कि जो बिहार के जिलों के लिए प्रति व्यक्ति आय का जो अनुमान 2011-12 से संबंधित है, इन अनुमानों के आधार पर बिहार का जो तीन सर्वाधिक उन्नत जिला वह पटना है, मुंगेर है और बेगूसराय है। तो सबसे ज़्यादा प्रति व्यक्ति आय वाले जिले जो हैं आपके पटना, मुंगेर और बेगूसराय हैं, जहाँ के लोग आर्थिक रूप से ज़्यादा सशक्त हैं अन्य जिलों के मुकाबले। पर कैपिटा इनकम जो होता है वह total income by total individual से डिवाइड करके निकालते हैं। जरूरी नहीं कि हर किसी को उतना मिलता ही हो, या एक एवरेज या औसत दिखलाता है। जो राजकीय वित्त व्यवस्था के बारे में पॉइंट कहता है, इसमें जो ऊपर का पॉइंट है वो काफी इंपॉर्टेंट है। कहता है कि बिहार जो है लगातार राजस्व अधिशेष बनाए हुए रेवेन्यू सरप्लस है। आपको बजट वाले वीडियोस में मैंने बताया था कि रेवेन्यू डेफिसिट या रेवेन्यू सरप्लस दो तरह की बातें हो सकती है। जितना आपका इनकम हुआ उससे अगर आपने ज़्यादा खर्च कर लिया तो आपका रेवेन्यू डेफिसिट हुआ, और अगर आपका जितना इनकम हुआ उससे कम खर्च किया और कुछ बचाया, या फिर उसने पुराने लोन, पुराने कर्ज वगैरह को चुका कर उसके बाद भी आपने कुछ सेविंग की तो आपका रेवेन्यू सरप्लस हुआ। तो यहाँ रेवेन्यू सरप्लस रहा है, राज्य राजस्व अधिशेष रहा है। राजस्व अधिशेष 2013-14 में जहाँ करीब 6,441 करोड़ रुपया था, वह 17-18 पिछले साल जो है 14,000 करोड़ के लगभग हो गया, जो अपने सर्वोच्च लेवल पे है इस बार। तो यह जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि बिहार की अर्थव्यवस्था ऐसी है कि यहाँ रेवेन्यू सरप्लस हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट जो है कि राज्य सरकार का जो प्राथमिक घाटा है 2016-17 के 8000 करोड़ के आसपास था, जो 17-18 में घट करके पाँच हजार दो सौ इक्यावन करोड़ हो गया है। तो ये अब यहाँ पे पॉइंट आता है कि आप ये प्राथमिक घाटा किसको कहते हैं, तो मैंने बजट वाले सेक्शन में आपसे इसके संबंध में डिस्कस किया था, जिसमें मैंने आपको राजस्व घाटा, वित्तीय घाटा, प्राथमिक घाटा इन सब के संबंध में बताया है। बजट का तीसरा वीडियो आप देख सकते हैं। राजस्व घाटे में जो कुल राजस्व की प्राप्ति होती है और कुल जो राजस्व का व्यय होता है उसका जो अंतर होता है एक वर्ष का वित्त वर्ष का, वह राजस्व घाटा में आता है। वित्तीय घाटा में जो है सो राजस्व कुल जो प्राप्ति सरकार को होती है, राजस्व प्राप्ति नहीं बल्कि कुल प्राप्ति यहाँ पर लिया जाता है। हमने बजट वाले दूसरे वीडियो में देखा था कि सरकार की कौन-कौन सी प्राप्तियां होती हैं, जिसमें राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति दो तरह की प्राप्तियों के बारे में हमने चर्चा किया था। और जो कुल प्राप्ति होती है राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति के आधार पर, जिसमें जो बाहर से लोन लिया जाता है उसको छोड़ के दिया जाता है आमदनी में, तो जो कुल प्राप्ति हुई लोन को छोड़ करके और कुल जो खर्च हुआ उसका जो डिफरेंस है वो आपका वित्तीय घाटा हुआ।
उसमें अगर खर्च ज़्यादा है तो वह वित्तीय घाटा में आएगा। और जो प्राथमिक घाटा होता है वह वित्तीय घाटा और ब्याज की अदायगी में जो डिफरेंस है, यानी कितना आपने यहाँ पे वित्तीय घाटा किया है और यदि उसमें आपने ब्याज चुकाया है तो उसको घटा लेते हैं। चलिए ब्याज तो आपका पिछले कर्ज के कारण घाटा में चला गया, उतना खर्चा हुआ, तो उस पैसे को घटा करके फिर जो पैसा बचता है उसको एक्चुअली प्राथमिक घाटा कहते हैं, जो इस बार का एक्चुअल घाटा होगा आपका। तो ये प्राथमिक घाटा सरकार का घाटा है, तो यानी कहीं ना कहीं किसी भी प्रकार का घाटा हो, अगर वह कम हो रहा है तो वह सरकार के लिए फायदे की बात है और अर्थव्यवस्था के लिए अच्छी बात मानी जाएगी। प्राथमिक घाटे की कमी के कारण 2017-18 में सकल राजकोषीय घाटा जो है आपका वह भी करीब 16,000 करोड़ रुपया से घट करके करीब 14,000 करोड़ रुपया हो गया है। तो ये सारी चीज़ें, और साथ ही यहाँ हमने पिछले वीडियोस में भी जिक्र किया था राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन जो अधिनियम है, जिसके तहत जो है सकल घरेलू उत्पाद के तीन प्रतिशत के नीचे होना चाहिए आपका ये राजस्व राजकोषीय घाटा, इस को इन्होंने मेंटेन किया और यह दो दशमलव नौ परसेंट के आसपास है। यानी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। आप इसको इकोनॉमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस में या जीएस के किसी ऐसे क्वेश्चन में जहां पर कि भारत के बिहार की अर्थव्यवस्था या उससे जुड़े हुए तथ्यों को प्रदर्शित करना हो, तो आप इन फैक्ट्स को रख करके वहां इस्टेब्लिश कर सकते हैं कि किस प्रकार बिहार डेवलप कर रहा है, बिहार ग्रोथ कर रहा है। हाल के दिनों में बिहार में जो है सो शराबबंदी हुई। शराबबंदी के समय में जो सबसे बड़ा पॉइंट उठा था, सबसे बड़ी बातें जो हुई थी कि भाई करीब चार हज़ार करोड़ का राजस्व घाटा होगा, इसमें जो रेवेन्यू लॉस होगा वो कैसे मेंटेन होगा। हालांकि आपने देखा कि माइनिंग सेक्टर में इन्होंने रेवेन्यू को अच्छा अर्न किया है। और दूसरी बात, जो राजस्व का जो संग्रह है, आप देखिए कि 2013-14 में जो अड़सठ हज़ार करोड़ के आसपास था, वो करीब एक लाख सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास चार वर्षों के दौरान हो गया है, यानी इसमें सत्तर परसेंट की वृद्धि हुई है, सत्तर। तो ये जो शराबबंदी के चलते जो राजस्व की हानि हुई थी, उनको इन्होंने और भी दूसरे तरीकों से टैक्सेस बढ़ा करके या जैसे रजिस्ट्रेशन कॉस्ट बढ़ा करके, माइनिंग का टैक्सेस बढ़ा करके, इस तरह करके उन्होंने अपना उसको अच्छा बना लिया है और उस घाटे को इन्होंने पूरा कर दिया है, उस उससे उन्होंने अर्थव्यवस्था को प्रभावित नहीं होने दिया है। वर्ष 2017-18 में कुल व्यय का लगभग बहत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है विकासमूलक प्रकृति का था और 26 प्रतिशत हिस्सा जो है विकासतेर प्रकृति का था। अब इसको भी थोड़ा सा आप स्पष्ट हो लीजिए। 2017-18 विकासमूलक प्रकृति का मतलब जो डेवलपमेंट है, जिससे कि फ्यूचर में डेवलपमेंट भी होगा, जैसे आप सड़क बनाते हैं, आप बिजली की व्यवस्था करते हैं, तो ये विकासमूलक। अगर आप सोशल सिक्योरिटी में डेवलप सोशल सिक्योरिटी में खर्च करते हैं तो फिर वो इसी वर्ष का खर्च होगा, वो यहीं खत्म हो जाएगा और उसका कोई फ्यूचर में आपको रिटर्न या इनकम नहीं आने वाला है। अगर आप कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते हैं, कोई ऐसा कार्य में खर्च करते हैं जो फ्यूचर में भी आपको हेल्पफुल होगा या लंबे समय तक आपके लिए प्रॉफिटेबल होगा, तो वो आपका डेवलपमेंटल टाइप का जो है सो ग्रोथ होता है। तो उसमें इन्होंने ज़्यादा खर्च किया है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है।
वर्ष 2017-18 में कुल उधार जो है करीब तेरह हजार करोड़ रुपया था, जो एक वर्ष पूर्व जो है करीब इक्कीस हजार करोड़ रुपया था। यानी इन्होंने ब्याज में भुगतान किया है अच्छा खासा रकम, और अपने जो कर्ज हैं उनको भी काफी कम किया है। निश्चित रूप से आप देख रहे हैं एक तरफ राजस्व को बढ़ा रहे हैं, दूसरी तरफ अपना ब्याज भुगतान करके कर्ज को घटा रहे हैं, राजकोषीय घाटा के परसेंटेज को कम कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये पूरे इकोनॉमिक्स को, पूरे अर्थव्यवस्था को, Economy को मजबूत करने का जो है वो काम चारों तरफ से इन्होंने करने का प्रयास किया है। अब यहाँ पे जैसे कि पूंजीगत परिव्यय जो जितने करीब हुए हैं अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए, उसमें उन्होंने करीब छिहत्तर प्रतिशत का व्यय आर्थिक सेवाओं में किया। जैसे सड़क, पुल और परिवहन के निर्माण में उन्होंने करीब उन्नीस प्रतिशत का व्यय किया है, विद्युत परियोजनाओं में चौबीस प्रतिशत का व्यय किया। अब देखिए इन फैक्ट्स को आप कहाँ लिख सकते हैं। जैसे अगर आपको बिहार में ऊर्जा के संबंध में लिखना है तो विद्युत का, चाहे बिहार में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो आप वहाँ पे इन सारे फैक्ट्स को पुटअप करके अपने तथ्यों को और मजबूत बना सकते हैं। कुछ यहाँ तथ्य जो कृषि क्षेत्र से संबंधित है, जैसे कि टोटल जो एरिया है बिहार का 93.6 लाख हेक्टेयर है, जो लगभग पूरे देश के एरिया का तीन परसेंट हिस्सा है। उसके अलावा एक तथ्य यहाँ पे जो ज्योग्राफी से रिलेटेड भी है, या फिर आप इसे बिहार में कृषि का जो प्रॉब्लम है उसमें भी इस आंकड़ा को रख सकते हैं। कई जगहों पर अपने तरह से यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि 2018 में जो है वर्षा जो है वो 20 परसेंट लगभग औसत से कम हुई है। तो ये आंकड़ा छह सौ नवासी पॉइंट छह एम एम याद रखना बहुत जरूरी नहीं है, आपको ये याद रखना है कि वर्षा जो है पिछले वर्ष वो औसत से 20 परसेंट कम हुई है। अब आप इसको अगर यह क्वेश्चन लिख रहे हैं कि बिहार में कृषि का विकास क्यों नहीं हो पा रहा है, तो उसकी यदि समस्याओं का जिक्र करेंगे तो उसमें यह पॉइंट भी एक आएगा कि जो बारिश का जो है वो भी थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है भाई, बीस परसेंट एवरेज से कम हुआ पिछले साल, या कोई और भी फैक्ट अगर आप ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चंस में लिख रहे हैं तो वहाँ आप इसको इंक्लूड कर सकते हैं जो बिहार से संबंधित होगा। तो उसके बाद दो हज़ार सोलह सत्रह में कुल जो 56.55% जमीन पर जो है सो खेती हुई है, मतलब कृषि योग्य भूमि जो है वह करीब टोटल भूमि का पचपन छप्पन परसेंट के आसपास है। यह आंकड़ा कभी-कभी पीटी के लिए भी आपके यूजफुल हो सकता है। फिर से एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट्स को देखें तो जैविक कॉरिडोर की स्थापना, जो खास करके जो हम कहते हैं बायो फर्टिलाइजर्स या जैविक कृषि की जो बात करते हैं, या इस तरह के बातों को हम अगर हमारा साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्वेश्चंस आ सकता है तो यह वहाँ पे वह पॉइंट इंक्लूड कर सकते हैं। जैविक कॉरिडोर की स्थापना कृषि रोड मैप तीन का हिस्सा है, जिसमें इन्होंने करीब 2017 से 22 की अवधि में लगभग पच्चीस हजार एकड़ जमीन को जैविक कृषि से जोड़ने का प्लान किया है, जिसमें करीब दो सौ पचपन करोड़ रुपए इनके खर्च होंगे। तो खैर उतना आंकड़ा नहीं भी याद रहे तो पाँच साल का जो इन्होंने सत्रह से बाईस का प्लान किया पच्चीस हजार एकड़ जमीन को जैविक कृषि से लाने का, और साथ ही इसमें जो मुख्य मुख्य जिले हैं पटना, नालंदा, भागलपुर, वैशाली, समस्तीपुर, लखीसराय, खगड़िया, जो गंगा के किनारे के आसपास के हैं, उन जिलों को इन्होंने इंक्लूड किया है।
उसके बाद फिर एक आंकड़ा है, बिहार में दूध का उत्पादन जो है तेरह चौदह में इकहत्तर पॉइंट नाइन सेवन लगभग बहत्तर लाख टन था, वह बढ़ करके सत्रह अट्ठारह में लगभग साढ़े बिरानवे लाख टन हो गया है, ninety two point four one. तो यह जो है यह आंकड़ा भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपका कृषि वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चंस होगा तो वहाँ आप आंकड़े को इनपुट में डाल सकते हैं। राज्य में गाय जो है सो दूध, दुग्ध उत्पादन का मुख्य स्रोत है, उसके उनका हिस्सा जो है अंठावन पॉइंट छः परसेंट है। उसके बाद भैंसों का हिस्सा है लगभग चालीस परसेंट और उसके बाद गोट का हिस्सा है लगभग टू पॉइंट टू परसेंट। मछली पालन के क्षेत्र में भी अच्छी खासी विकास हुई है और यह लगभग सात प्रतिशत की दर से इसमें वृद्धि हुई है। उसके बाद जो है उद्यमिता के से जुड़े हुए जो आंकड़े हैं उसमें कुछ आंकड़े जो आपको याद रखने चाहिए कि बिहार में कृषि आधारित उद्योगों में उन्नीस दशमलव दो प्रतिशत का विकास दर देश के सभी राज्यों द्वारा हासिल तीन दशमलव दो प्रकाश दो प्रतिशत के विकास दर से लगभग पांच गुनी। अब देखिए ये, ये कितना इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चंस इस तरह के आते हैं या बन जाते हैं कि भारत में एग्रीकल्चर रिलेटेड इंडस्ट्रीज या कृषि से संलग्न जो उद्योग हैं उनका आ, क्या स्कोप है या उनके बारे में सरकार क्या कर रही है या एग्रीकल्चर रिलेटेड इंडस्ट्रीज के डेवलपमेंट में क्या समस्याएं हैं, तो उन सब का जब आप जिक्र करते हैं उस तरह के क्वेश्चंस का तो वहाँ इन आंकड़ों का आप प्रयोग कर सकते हैं कि भाई हमारा अच्छा यहाँ पे ग्रोथ चल रहा है, लगभग ninety two point nineteen point two percent के ग्रोथ रेट से हम एग्रीकल्चरल इंडस्ट्रीज़ को डेवलपमेंट दे रहे हैं जो एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री है, जो कि देश के औसत से पाँच गुना है। फिर भी और करने की ज़रूरत है, निश्चित रूप से स्कोप हमेशा बना हुआ रहता है। बिहार में अभी ग्यारह चीनी मिलें चल रही है, जिसमें नौ निजी क्षेत्र में है और दो सार्वजनिक क्षेत्र में है। यह आंकड़े आपको बिहार में उद्योगों की जो स्थिति है उस सब में जोड़ने में अच्छी रहेगी, वहाँ आप जोड़ सकते हैं। सत्रह अठारह में चीनी प्राप्ति की दर नौ दशमलव पाँच सात प्रतिशत थी, जो सोलह सत्रह के से जो है nine point one seven percent अधिक है। उसके बाद कम्फेड जो है उसके बारे में बिहार का एग्रीकल्चर बेस्ड या एग्रीकल्चर प्लस डेयरी या वेटनरी बेस्ड जो इंडस्ट्री वो डेवलपमेंट है, इकोनॉमिक्स है, उसमें आप कॉम्फेड का जिक्र कर सकते हैं, जहाँ कई सारे नौ दुग्ध उत्पादक सहकारी समिति है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, जहाँ किसान अपना दूध देते हैं, फिर उनको समय समय पर उसका भुगतान होता है और फिर उस दूध से आप जानते हैं कि सुधा जो सुधा का दूध काफ़ी पॉपुलर है आपके पूरे बिहार में, सुधा का दूध, पनीर, लस्सी, आइसक्रीम, ये सारा चीज़ उसी कॉम्फेड का ही प्रोडक्ट है। उसके अलावा मुख्यमंत्री कोसी मलबरी योजना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मुख्यमंत्री कोसी मलबरी योजना कोसी अंचल के सात जिलों को इसमें चुना गया है, जो कोसी अंचल में सहरसा, सुपौल, मधेपुरा, किशनगंज, अररिया, कटिहार, पूर्णिया, ये सारे हैं। तो इस योजना के तहत जो रेशम कीट का जो है पालन करने के लिए किसानों को प्रोत्साहित करने का प्रयास किया गया है। तो यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको आप याद रखिए।
स्किल डेवलपमेंट, देखिए आज के समय में एक यह बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा होता है कौशल विकास, जिसका उद्देश्य है कि जो अभी का जो वर्तमान जो समय है उसमें जो हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसको बेस्ट परफॉर्मेंस दिलाने के लिए, ह्यूमन रिसोर्सेज जो अवेलेबल है उसको बेस्ट परफॉर्मेंस दिलाने के लिए हम किस प्रकार से तैयार करते हैं, किस प्रशिक्षित करते हैं, स्किलिंग करते हैं। तो इसमें बिहार सरकार का एक कुशल युवा प्रोग्राम के वाई पी चल रहा है, जिसके बारे में आप जानते हैं, वो सात निश्चय का ही एक हिस्सा है। आर्थिक हल युवाओं को बल, उसी का एक हिस्सा है कुशल युवा प्रोग्राम, जिसके तहत कंप्यूटर कोर्सेज, हिंदी और इंग्लिश की जानकारी, बेसिक जानकारी और सॉफ्ट स्किलिंग, कैसे आपको व्यवहार करना है, कैसे बात करना है, ये सारी चीज़ों के बारे में बताया जाता है, जो आपको किसी भी जगह इंटरव्यू देने में आपको हेल्प कर सकता है, आपका बेसिक नॉलेज को क्लियर करेगा। तो स्किलिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के समय में और बिहार सरकार भी इस पर बहुत अच्छा काम कर सक कर रही है। बिहार कौशल विकास मिशन, बिहार बी एस डी एम, यह जो है स्किलिंग के क्षेत्र में अभी वर्तमान में बिहार में काम कर रही है। दो तरह के डोमेन स्किलिंग है और के वाई पी प्रोग्राम है। खैर इसके डिटेल्स में किसी हम अलग वीडियोज़ में जाएंगे कि क्या-क्या हो रहा है। तो यहाँ जो आर्थिक सर्वे में जिन तथ्यों को उल्लेखित किया गया है, कुशल युवा प्रोग्राम, आर्थिक युवाओं का बल यहाँ जिक्र किया गया है, जिसमें पंद्रह से लेकर अट्ठाईस वर्ष के उम्र के सभी अभ्यर्थियों को लाभित लाभान्वित किया जा रहा है, कंप्यूटर ट्रेनिंग आदि दे करके। अब यहाँ पे जो ऊर्जा क्षेत्र से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आप याद आपको याद रखनी है। जैसे 2011-12 में ऊर्जा की जो उपलब्धता थी वह करीब 1712 मेगावाट थी, जो 2017-18 में बढ़ करके करीब पैंतालीस सौ पैंतीस मेगावाट हो गई है, यानी करीब पौने तीन गुना के आसपास, तीन गुना के आस से कुछ कम यह ऊर्जा का जो है हमारा उपलब्धता, अवेलेबिलिटी जो है सो बढ़ी है पिछले छः वर्ष में। एक सौ पैंसठ परसेंटेज में इसको रखा गया तो एक सौ पैंसठ परसेंटेज बढ़ी है। दो हज़ार बारह तेरह में लगभग तीस प्रतिशत की सर्वोच्च कमी थी पीक डेफिसिट। पीक डेफिसिट होता है कि जब ज़्यादा डिमांड हो बिजली का, उस समय बिजली हमको कितना अवेलेबल नहीं हो पा रहा है, तो उसको पीक आवर का डेफिसिट कहते हैं। तो वो करीब थर्टी परसेंट के डेफिसिट में था, जो सत्रह अठारह में घट करके नौ परसेंट का डेफिसिट हो गया। यानी यह ये शो करता है कि जो बिजली की उपलब्धता है वो काफ़ी बढ़ी है और पीक आवर में भी अब डेफिसिट, मतलब बिजली नहीं रहने की जो समस्या थी वह कम हुई है। दूसरी बात, जो कई देशों में जो डेवलपमेंट का आंकड़ा होता है कई जगहों पर, वह बिजली की खपत से भी नापा जाता है कि पर व्यक्ति कितना बिजली कंज्यूम किया जा रहा है। और आप यहाँ देख रहे हैं कि बिहार सरकार के आंकड़ों में कि 2011-12 में लगभग 134 किलोवाट पर आवर का जो खर्च था बिजली का, वो 17-18 में बढ़ करके 280 किलोवाट पर आवर हो गया है। यानी छः वर्षों में लगभग वो सौ परसेंट से कुछ ज़्यादा ही वृद्धि हुई है। ये एक अच्छी एक एक अच्छी ग्रोथ है, या ये इसको एक अच्छे रूप में देखा जाता है कि हाँ बिजली का कंज्यूम कंजम्पशन लोगों में बढ़ा है, यानी यह ग्रोथ की निशानी होती है। राज्य सरकार ने दिसंबर 18 तक हर घर बिजली पहुंचाने का लक्ष्य लिया है, संकल्प लिया है, और उस लक्ष्य पर लगभग राज्य सरकार जो है पहुंच चुकी है।
2018 तक जो है राज्य में कुल विद्युत उत्पादन क्षमता अड़तीस सौ नवासी मेगावाट, लगभग उनचालीस सौ मेगावाट के आसपास है, जिसमें 18.9 परसेंट जो है वो कोल से है, कोयला से। विद्युत, तापीय विद्युत होता है, कई तरह से विद्युत उत्पादन किया जाता है कोयला को जला करके, या फिर टरबाइन हाइड्रो प्रोजेक्ट से, या फिर न्यूक्लियर एनर्जी भी निकाली जाती है। लेकिन अपने बिहार में लगभग 81.9 परसेंट यानी 82 परसेंट जो है वह कोल विद्युत है, ताप विद्युत है, और 12.3 प्रतिशत जल विद्युत है, और शेष 5.8 प्रतिशत जो है नवीकरणीय स्रोतों से। नवीकरणीय स्रोतों से मतलब रिन्यूअल सोर्स ऑफ एनर्जी, जैसे कि सन से अगर आप एनर्जी लेते हैं, हमारे यहाँ हालांकि बिहार में सोलर एनर्जी ही नवीकरणीय स्रोत का मुख्य स्रोत है, उसके अलावा फिर अगर पवन वगैरह से लेते हैं, टाइडल से, वो एनर्जी सेक्टर का जब हम साइंस टेक में डिस्कशन करेंगे तो मैं आपको डिटेल फिर बताऊंगा कि कैसे कैसे रिन्यूएबल एनर्जी हम जनरेट करते हैं। तो बेसिकली बिहार के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखें तो बेसिकली वह सोलर एनर्जी होगा जिसका हम ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करते हैं। रूरल डेवलपमेंट की अगर हम बात करें, ग्रामीण विकास की अगर हम बात करें तो बिहार में जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स है, जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण तथ्य शामिल हैं, इस गरीबी सूचकांक में इसका गरीबी सूचकांक जो है वह पॉइंट टू फोर सिक्स है। गरीब आबादी का जो अनुपात है वह बावन दशमलव दो प्रतिशत है और अत्यंत गरीब आबादी का जो अनुपात है वह बाईस दशमलव एक परसेंट है। सर्वाधिक जो बहुआयामी गरीबी अनुपात वाले तीन जिले हैं, जो सबसे गरीब जिले जिनको आप कह सकते हैं, उसमें है अररिया, मधेपुरा और किशनगंज। ये तीन जिले जो हैं, तीनों जिले उत्तर बिहार के हैं। और जो सबसे कम बहुआयामी गरीब गरीबी अनुपात वाले हैं, बहुआयामी मतलब मल्टी डायमेंशनल, कई सारे एस्पेक्ट को देखते हैं हम उसमें, हेल्थ को, एजुकेशन को, तो बहुत सारे एस्पेक्ट को देख करके फिर हम उसको डिसाइड करते हैं। इसमें जो है तीन जिले हैं आपका, पटना है, भोजपुर है और सीवान है। तो सीवान जिला जो है खास करके इसमें रेमिटेंस काफ़ी ज़्यादा आता है, बाहर लोग, सीवान के लोग विदेशों में काम करने जाते हैं और अच्छी खासी मात्रा में वो इनकम को अपने देश में भेजते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा मतलब ग्रोथ कर रहा जिला है भोजपुर और पटना। पटना तो चूँकि आपका राजधानी है, अच्छे इनकम वाले जो लोग होते हैं वो भी, प्लस यहाँ बहुत सारा डेवलपमेंट है, बहुत सारे ऑफिसेज हैं, रोज़गार के बहुत सारे उपाय हैं, तो यहाँ का जो है इनकम अच्छा है। इसके बाद अगर हम देखें तो जो ओडीएफ, ओपन डिफिकेशन फ्री, जो खुले में शौच से मुक्त करने का एक अभियान सा चला हुआ है पूरे राज्य में या पूरे देश में, तो देवालय से पहले शौचालय, इस तरह की बातें होती है। तो इस ओडीएफ के कारण जो है सो कई सारे गांव, कई सारे पंचायत, प्रखंड और ज़िले, कई कुछ ज़िले भी जो है सो ओडीएफ खुले से शौच मुक्त घोषित किए हैं। यानी यानी वहाँ पर लोग खुले में शौच नहीं करते। खुले में शौच करना जो है कई सारी बीमारियों का कारण है।
इसलिए इस अभियान को एक बृहत स्तर पर लिया गया और अभी तक करीब उनचालीस सौ चौवन ग्राम पंचायत, इक्कीस हजार दो सौ सैंतीस गांव, एक सौ इक्यावन प्रखंड और पांच जिले जिसमें सीतामढ़ी, शेखपुरा, रोहतास, मुंगेर और बेगूसराय हैं, उनको खुले से शौच मुक्त घोषित किया गया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस मेंस में भी चाहे पीटी में भी आपको आ सकते हैं कि कौन-कौन से जिले ओडीएफ हो चुके हैं, खुले से शौच मुक्त घोषित किए जा चुके हैं और ऑब्जेक्टिव में चार आंसर आपके रहेंगे ये, या कॉम्बिनेशंस बना के रहेगा, सीतामढ़ी शेखपुरा रोहतास, सीतामढ़ी शेखपुरा पटना, पटना रोहतास मुंगेर, इस तरह करके, तो आपको वहाँ पे यह काम आएगा आपका यह फैक्ट। बिहार में जन वितरण प्रणाली जो पीडीएस सिस्टम है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स, उसका भी क्रियान्वयन अच्छे से किया जा रहा है। हालांकि इस प्रणाली में कई सारी खामियां हैं, बावजूद सरकार के जो आंकड़े हैं उस हिसाब से हम कहें तो जो वास्तविक उठाव था 2014-15 में से 2017-18 तक के सभी वर्षों के आवंटन में पंचानवे परसेंट से अधिक रहा, यानी जितना सरकार ने बांटने के लिए दिया उसमें 95 परसेंट से ज़्यादा लोगों ने इसे बांटा है, उठाया, जो उनसे जुड़े हुए लाभुक हैं, बीपीएल कार्डधारी हों या जिनको पीडीएस सिस्टम से जोड़ा गया उनके लिए। सत्रह अठारह में यह उठाव 97.6 परसेंट था। एक और जो इम्पोर्टेंट तथ्य है कि जलवायु परिवर्तन के मामले में भी बिहार कुछ ज़्यादा ही सेंसिटिव है। उसने वन विभाग का लगभग चौहत्तर प्रतिशत जो एक्सपेंडिचर है वो जलवायु परिवर्तन पर और इसका चौबीस प्रतिशत हिस्सा जलवायु संबंधित जोखिम के लिहाज से अति संवेदनशील चीज़ों पर खर्च किया जा रहा है। ये फैक्ट आप जब पर्यावरण या इन्वायरमेंट या ग्लोबल वार्मिंग इन सब चीज़ों में जब जिक्र करते हैं तो अपनी बड़ाई के लिए, बिहार के लिए, या अगर बिहार में अगर वन वगैरह का डेवलपमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो वहाँ भी रख सकते हैं आप। ह्यूमन डेवलपमेंट की अगर बात करें तो 2011-12 से 2017-18 के बीच बिहार में प्रति व्यक्ति विकास का जो व्यय है वह पंद्रह दशमलव आठ प्रतिशत की वार्षिक दर से बढ़ा है, जबकि पूरे देश में इसकी वृद्धि जो है तेरह दशमलव सात प्रतिशत की दर से है। यानी जो डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर है उसमें बिहार काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस कर रहा है as compare to national average. Bihar में शिक्षा पर व्यय बढ़ा है, स्वास्थ्य पर व्यय बढ़ा है, सारी चीज़ों पर व्यय बढ़ा है। और इसी प्रकार इन सात वर्षों में बिहार ने स्वास्थ्य पर व्यय वार्षिक व्यय में बाईस प्रतिशत का जो है सो डेवलपमेंट किया है, उच्च दर प्राप्त किया है। यानी कहीं ना कहीं लोगों का स्वास्थ्य और शिक्षा इन दो विषयों पर ज़्यादा फोकस कर रही है सरकार और इनको अपलिफ्ट करने का प्रयास कर रही है। हाल के वर्षों में जो है इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी, संस्थागत प्रसव, मतलब हॉस्पिटल में या जो आशा वर्कर्स हैं उनके हेल्प से छोटे छोटे पीएससी जो सेंटर होते हैं वहाँ पर जो डिलीवरीज हुई हैं, माताओं ने बच्चों को जन्म दिया है, उसकी संख्या काफ़ी बढ़ी है। और संस्थागत प्रसव होने से क्या फ़ायदा होता है, बेसिकली दो तथ्य जो आपको पते पता है पहले से, एक है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट और एक है एमएमआर मदर मॉर्टेलिटी रेट। तो ये दो तथ्य जो हैं ये कहीं ना कहीं संस्थागत प्रसवों से जुड़े हुए हैं। जितना ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज होगा, हॉस्पिटल में लोग जा कर के प्रसव करेंगे, तो उससे क्या होगा कि बच्चों में मृत्यु दर या माताओं में गर्भा डिलीवरी के बाद जो मृत्यु दर होती है उसमें काफ़ी कमी आएगी। तो इसमें डेवलपमेंट हुआ है काफ़ी अच्छा। तो आप अगर उस तरह के क्वेश्चंस अगर आपके आते हैं तो वहाँ पर आप इन तथ्यों को शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ देखेंगे एक आंकड़ा है 2017-18 में बीसीजी और पेंटावैलेंट पाँच बीमारियों को मिलाकर के एक टीका बनाया गया, उसका आच्छादन काफ़ी अच्छा, OPV one, oral polio vaccine, pentavalent और खसरा, इन सब का। तो ये स्वास्थ्य रिलेटेड फैक्ट्स जो हैं, हेल्थ रिलेटेड इश्यूज में हम अपने लिए यूज़ कर सकते हैं। 2001 के सैंतालीस प्रतिशत से बढ़ करके 2011 में इकसठ दशमलव आठ परसेंट हो जाना एजुकेशन का, यह आंकड़ा तो हम पहले से ही जानते हैं, यानी 2011 का जो जनगणना हुआ था उसमें यह आंकड़ा आया हुआ था। लेकिन इन आंकड़ों को, इन आंकड़ों में बढ़ोतरी हुई होगी, इसको सप्लीमेंट क्या करता है कि बीच का जो समय है 2011 के बाद से स्कूल में कितने बच्चे गए, ड्रॉप आउट्स में क्या कमी हुई, और इन सबको मिला करके हम देख सकते हैं कि इनमें कितनी बढ़ोतरी हुई होगी। तो इसी प्रकार का एक फैक्ट जो है कि कुल मिलाकर प्रारंभिक शिक्षा में लैंगिक अंतराल घट रहा है, मतलब जो जेंडर डिफरेंस था, बच्चे में लड़के ज़्यादा स्कूल जा रहे हैं, लड़कियां कम जा रही हैं, समाज में एक मानसिकता बनी हुई है लड़कियां पढ़ कर क्या करेंगी, वह पराई धन है, ये वो एक्स वाई जेड, तो इसमें काफ़ी कमी आई है। ऐसा सामाजिक सोच हमारा जो है अब बदल रहा है। और 2012-13 से 2016-17 के बीच लड़कियों के जो नामांकन की वृद्धि दर जो है वह दो, दो दशमलव तीन प्रतिशत है, मतलब उससे बढ़ा है, जबकि लड़कों का जो है दो दशमलव दो परसेंट है, यानी as compare to boys girls का जो एडमिशन रेट है वो ज़्यादा है। अभी राज्य में 24 विश्वविद्यालय काम कर रहे हैं, जिसमें 22 पारंपरिक विश्वविद्यालय हैं, जबकि एक मुक्त विश्वविद्यालय और एक प्राइवेट राजकोषीय राजकीय विश्वविद्यालय है। ये फैक्ट्स पीटी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपको। इसमें और भी कुछ फैक्ट्स हैं, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। पुनः यहाँ एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि आईआईटी मुंबई के साथ इन्होंने एक फ्लैगशिप प्रोग्राम जो है एस्टैब्लिश किया है, खास करके जिसका जो मुख्य उद्देश्य है वह सोलर एनर्जी के तहत नवकरणीय ऊर्जा के लिए राज्य को और ज़्यादा मजबूत करना। जैसे कि हम जानते हैं कि सन जो है वह एनर्जी का एक बहुत बड़ा सोर्स है और सन से जो एनर्जी मिलती है वो हमें फ्री में मिलती है। अगर हम उसको कन्वर्ट कर पाते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इन अपने यूजफुल एनर्जी में, तो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। तो इसके लिए उन्होंने आईआईटी मुंबई के फ्लैगशिप कार्यक्रम सोलस जिसका नाम है, उसके साथ उन्होंने उसके साथ नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और जीविका द्वारा सोलर स्टडी लैम्प वितरित किए हैं और यह पहल सबको बिजली कार्यक्रम पर आधारित है। तो यह कहीं ना कहीं आप अगर रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी या सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी पे लेख लिखते हैं या उस तरह के आंसर लिखते हैं तो वहाँ इन तथ्यों को आप जोड़ सकते हैं।
बाल विकास के संबंध में बिहार का जो सबसे बड़ा फैक्ट है कि बिहार की आबादी का 48% हिस्सा जो है वह 0 से 18 वर्ष का है। तो यानी जबकि भारत में बच्चों की कुल आबादी में बिहार के बच्चों का जो हिस्सा है वो 11% है और बिहार में जितनी आबादी है उसका 48% जो है वो 18 साल से नीचे का है। यानी एक समय आने पर जब ह्यूमन रिसोर्सेज का डेमोग्राफिक डिविडेंड का जो फ़ायदा उठाएगा वो बिहार बहुत बड़ा राज्य होगा। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो समस्या होगी फिर आपको यह याद रखनी है वह स्किलिंग की। अगर आपके पास जो आबादी है वह स्किल्ड नहीं है, उसके पास टेक्निक्स नहीं है, उसके पास नॉलेज नहीं है, तो फिर वो हमारे लिए यूजलेस होगा। इसीलिए पैरेलली बिहार स्किलिंग पे भी काम कर रहा है, हालांकि इसे और भी कार्य करने की ज़रूरत है। तो यह एक काफ़ी अच्छा संकेत है कि हम आने वाले फ्यूचर में पूरे देश क्या पूरे हो सकता है कई देशों को अपना ह्यूमन पावर सप्लाई करेंगे। तो दोस्तों हमने बिहार का जो economic survey था उसके जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स थे, जो प्रीलिम्स या मेंस या इंटरव्यूज़ के लिए इम्पोर्टेंट हैं, उनको हमने एकत्र करके आपके सामने रखने का प्रयास किया है। वीडियो कैसा लगा ये तो आप ही बता पाएंगे। फिर हम मिलते हैं नए वीडियोज़ के साथ बहुत जल्द ही। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपके लिए उपयोगी है और, और किसी अन्य के लिए भी उपयोगी साबित होता है तो आप इसे औरों को भी शेयर करें। धन्यवाद।